जय हिंद साथियों, मैं कमांडो आर के नायक आप सभी चाहने वालों का दिल की गहराई से हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं स्टडी विथ फौजी फैमिली के वीडियो क्लास में। तो आज दोस्तों हम कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है वो टॉपिक यहाँ पर देखेंगे। और आज हम पढ़ेंगे दोस्तों यहाँ पर विश्व के भूगोल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। यानी दोस्तों वर्ल्ड ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर 37 आज हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। इस टॉपिक में दोस्तों या फिर इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ने को मिलेगा वो सबसे पहले हम देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम पढ़ेंगे वायुमंडल में जल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। वैसे दोस्तों आप सबको पता होना चाहिए जल ही जीवन है, यानी दोस्तों जल के बगैर हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे और करना तो दूर की बात है दोस्तों, जल के बगैर हम जीवित भी नहीं रह पाएंगे। इसलिए दोस्तों जो वायुमंडल में जल है, इस जल से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और आपके दोस्तों किसी भी एग्जाम में अगर इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। और गलत कब नहीं होगा दोस्तों, जब आप इस तरह के जो वीडियो होते हैं उन वीडियो को ध्यान से सुनोगे और सुनने के बाद में दोस्तों अगर आपने नोटबुक में नोट्स कर लिए या फिर दोस्तों जो नोट्स बनाते हो उसमें की पॉइंट के रूप में दोस्तों अगर इसके कुछ महत्वपूर्ण जो बिंदु है उनको नोट कर लिए तो आने वाले समय में दोस्तों आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। उसके बाद में दोस्तों हम यहाँ पर पढ़ेंगे वायुमंडल में आर्द्रता या फिर दोस्तों संघनन के रूप में, इसके बारे में जानकारी लेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम जानकारी लेंगे ओस या फिर दोस्तों जो पाला पड़ता है उसके बारे में, तुषार के बारे में जानकारी लेंगे दोस्तों, कोहरा के बारे में, और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर वर्षा के बारे में, धुंध के बारे में, ओला और बादल, इन सब से संबंधित दोस्तों हम महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद में दोस्तों ये पूरी जानकारी लेने के बाद में हम देखेंगे यहाँ पर वर्षा के प्रकार। अब वर्षा के प्रकार में दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे संवहनीय वर्षा। संवहनीय वर्षा दोस्तों क्या होती है इसके बारे में जानकारी लेंगे। साथ ही दोस्तों हम देखेंगे यहाँ पर पर्वतीय वर्षा के बारे में भी कुछ जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक और वर्षा होती है जो कि चक्रवाती वर्षा के नाम से जानी जाती है, इसके बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इससे संबंधित कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है। और दोस्तों अगर आपने अच्छे से तैयारी की है तो आपका एक भी क्वेश्चन इससे संबंधित गलत नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम इन सभी जो महत्वपूर्ण बिंदु है इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। और अब देखते हैं दोस्तों यहाँ पर अब हमें क्या-क्या पढ़ने को मिलने वाला है इस टॉपिक के अंदर या फिर इस वीडियो के माध्यम से। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम पढ़ेंगे आर्द्रता के बारे में। तो आर्द्रता से संबंधित दोस्तों जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखेंगे वायुमंडल में अर्द्रता का क्या मतलब होता है उसके बारे में जानकारी लेंगे। साथ ही दोस्तों उसके बाद में हम देखेंगे यहाँ पर गुप्त ऊष्मा क्या होती है इसके बारे में जानकारी लेंगे। अर्द्रता तीन प्रकार की होती है। अब दोस्तों तीन कौन-कौन से प्रकार होते हैं उन प्रकारों को हम देखेंगे, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि अर्द्रता कितने प्रकार की होती है, तो उसमें दोस्तों ये तीन प्रकार हम देख लेते हैं। पहला है दोस्तों निरपेक्ष अर्द्रता और उसके बाद में सापेक्ष अर्द्रता और उसके बाद में दोस्तों आपके यहाँ पर विशिष्ट अर्द्रता। क्योंकि दोस्तों ये जो तीनों प्रकार की आर्द्रताएं होती है इससे संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो ये दोस्तों आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए कभी भी किसी भी सूरत में। और ये तभी संभव है जब आप बार-बार इसको रिवीजन करते रहेंगे। उसके बाद में दोस्तों संघनन के रूप। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं संघनन के रूप है उसमें क्या देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे दोस्तों हम ओस के बारे में, उसके बाद में पाला और तुषार के बारे में जानकारी लेंगे। साथ ही दोस्तों हम यहाँ पर कोहरा के बारे में, वर्षा और वर्षा के बाद में दोस्तों धुंध है, ओला है, बादल है, इन सबसे संबंधित जो जो महत्वपूर्ण जानकारी हमें लेनी चाहिए एग्जाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण है उसको हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर बादलों का वर्गीकरण, यानी दोस्तों बादल किस किस प्रकार के होते हैं उसका वर्गीकरण किस आधार पर किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको पढ़ने को मिलेगा सबसे पहले उच्च मेघ जो कि सात से चौदह किलोमीटर के मध्य पाए जाते हैं। मध्य मेघ है जो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं दो से सात किलोमीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। और निम्न मेघ है जो दोस्तों दो किलोमीटर से नीचे है वो निम्न मेघ कहलाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ये मेघ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी। और उसके बाद में हम देखेंगे यहाँ पर वर्षा के प्रकार, यानी दोस्तों कितने प्रकार की वर्षा होती है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे हवाओं के ऊपर उठकर ठंडा होने के आधार पर वर्षा तीन प्रकार की होती है। यानी दोस्तों आप सबको पता होना चाहिए जिस प्रकार वाष्पीकरण के द्वारा जल ऊपर उठता है और उससे दोस्तों बादल बनते हैं। बादल बनने के बाद में दोस्तों एक निश्चित ऊंचाई पर जाने के बाद में ये बादल है वो वर्षा करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों उसी ऊंचाई को आधार मानकर वर्षा के बारे में बताया गया है कि कितने प्रकार की वर्षा होती है। तो पहली है दोस्तों यहाँ पर संवहनीय वर्षा, उसके बाद में पर्वतीय वर्षा और उसके बाद में दोस्तों है आपके चक्रवाती या फिर इसको हम वाताग्रही वर्षा कहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी जो आपने इस टॉपिक में यानी दोस्तों इस के अंदर जितने भी महत्वपूर्ण इस अध्याय में हम पढ़ने वाले टॉपिक है वो सब दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों अगर इससे संबंधित आपने पहले से कोई भी टॉपिक पढ़ रखा है या फिर दोस्तों इन सब के बारे में आपको पता है, तब दोस्तों आप इस वीडियो को इसलिए देख सकते हैं कि आपका रिवीजन हो जाएगा। बाकी दोस्तों आने वाले समय में इससे संबंधित जो जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बन सकते हैं वो आपका गलत नहीं होगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर अब देख लेते हैं हम वायुमंडल में जल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो ये तो दोस्तों सबसे पहले हमारा जो आज का लेक्चर है वो इसी पे रहने वाला है, वायुमंडल में जल। अब दोस्तों जल का क्या महत्व है वो आप सबको पता है दोस्तों, और इस जल का हमें किस प्रकार से सदुपयोग करना चाहिए वो भी मैं आशा करता हूं कि आपको अवश्य ही पता होगा, क्योंकि दोस्तों आप अभी जिस एज में मेरा ये वीडियो सुन रहे हैं तो आपके पास में जब कुछ न कुछ नॉलेज तो अवश्य ही होगा। तो दोस्तों जल की उपयोगिता और उसके महत्व को आप अच्छे से समझते हो। तो अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे उसके बाद में हम आर्द्रता के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, यानी दोस्तों आर्द्रता से संबंधित क्वेश्चन किस टाइप से बन सकता है एग्जाम में, उसको भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों कभी-कभी एग्जाम में जब क्वेश्चन इस टाइप के बन जाते हैं तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं आर्द्रता के बारे में, क्योंकि दोस्तों आर्द्रता एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाता है एग्जाम की दृष्टि से। तो अब दोस्तों आर्द्रता से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं। तो यहाँ पर है दोस्तों वायुमंडल में मौजूद जल वाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। यानी दोस्तों वायुमंडल के अंदर जो भी जल वाष्प के रूप में अगर कोई मात्रा पाई जाती है, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये जल वाष्प की जो मात्रा है इसे ही हम क्या कह देते हैं, आर्द्रता कह देते हैं। उसके बाद में दोस्तों इसकी मात्रा बहुत कम होती है, इसके बाद भी ये वायुमंडल का एक महत्वपूर्ण अंग है। यानी दोस्तों इसकी मात्रा बहुत ही कम होने के बाद में भी ये वायुमंडल का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जल वाष्प वायुमंडल में तीन रूपों में पाया जाता है। अब दोस्तों ये जो जल वाष्प है इसके तीन रूप कौन-कौन से हैं उनको हम देख लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यानी दोस्तों इसमें तीन रूप देखेंगे। सबसे पहले गैस के रूप में जल वाष्प, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये जल वाष्प गैस के रूप में रहेगा। उसके बाद में दोस्तों आपके द्रव्य या फिर तरल के रूप में या पानी के रूप में, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर इस गिलास में देख पा रहे हैं। उसके बाद में दोस्तों ठोस के रूप में हिमकण की तरह, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं इस प्रकार से ये बर्फ की तरह जमा हुआ पानी। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि गर्म हवा में जल वाष्प को रोके रहने की अधिक क्षमता होती है। यानी दोस्तों जो गर्म हवा होती है वो जल वाष्प को रोकने की उसकी क्षमता अधिक होती है, जबकि ठंडी हवा में जल वाष्प रोकने की शक्ति कम होती है या फिर क्षमता कम होती है। क्यों होती है दोस्तों? आपको पता है कि जब वायुमंडल में ये जो हवा गर्म होती है तो दोस्तों गर्म होने के बाद में कोई भी वस्तु है वो फैलती है, तो ये दोस्तों हवा के अंदर इस प्रकार से जलवाष्प भर जाता है कि ये आराम से उसमें रुक सकता है या फिर इसको अधिक समय तक रोकने की क्षमता होती है गर्म हवा में। लेकिन दोस्तों ठंडी हवा में जब ये और अधिक ठंडी हो जाएगी जलवाष्प तो ये दोस्तों ज़्यादा समय तक रुक नहीं पाएगी, वर्षा के रूप में वापस भूमि पर आ जाएगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक रहने वाला है। इससे संबंधित दोस्तों क्वेश्चन किस टाइप से एग्जाम में बन सकता है उसको भी हम यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं, सबसे पहले है कि वायु में जल वाष्प की मात्रा ही वर्षा का निर्धारण करती है। यानी दोस्तों जो वायु चलती है उस वायु में जल वाष्प कितना अधिक है वही दोस्तों वर्षा निर्धारित करेगा। यानी दोस्तों वर्षा कितनी होगी वो इस बात पर निर्भर करती है कि जल वाष्प है वो जो वायु में उसमें पानी की मात्रा कितनी है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जल वाष्प पार्थिव विकिरण को सोख कर पृथ्वी के जो तापमान है उसको नियंत्रित करती है। अब दोस्तों ये जो जल वाष्प है ये दोस्तों पृथ्वी के तापमान को नियंत्रित करने में या फिर नियंत्रण करने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख पा रहे हैं वायुमंडल में अर्द्रता जितनी अधिक होती है वायुमंडल में बिजली अधिक कड़केगी। यानी दोस्तों वायुमंडल में अर्द्रता अगर ज़्यादा है तो बिजली ज़्यादा कड़केगी और अर्द्रता कम है तो कम कड़केगी। वायुमंडल में अस्थिरता बनी रहेगी। यानी दोस्तों अगर अर्द्रता कम है या अधिक है तो दोस्तों इसके प्रभाव हमने यहाँ पर देख लिए। उसके बाद में क्योंकि जल वाष्प में जो गुप्त ऊष्मा होती है दोस्तों, उससे क्या होगा, जो कि वायुमंडल में इकट्ठी हो जाती है, जिससे तूफान या चक्रवात के लिए ऊर्जा मिल जाती है। तो ये दोस्तों अब आपको पता चल गया होगा तूफान आते हैं या फिर चक्रवात आते हैं उसके लिए कौन कौन सा महत्वपूर्ण कारक होता है उसके बारे में देखा। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे अर्द्रता तीन प्रकार की होती है। यहाँ पर दोस्तों ये जो तीन प्रकार की अर्द्रता होती है उसके बारे में हम जानकारी लेने वाले हैं, कौन कौन से तीन प्रकार की अर्द्रता होती है। तो अर्द्रता के जो तीन प्रकार है उसमें दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे निरपेक्ष अर्द्रता। किसी स्थान पर किसी तापमान पर हवा में जितनी अर्द्रता मौजूद होती है उसे निरपेक्ष अर्द्रता कहते हैं। यानी दोस्तों निरपेक्ष अर्द्रता किसे कहते हैं, आपने अवश्य ही जान लिया होगा कि कोई भी स्थान जिसमें जो हवा है उसमें जितनी अधिक अर्द्रता होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, निरपेक्ष अर्द्रता कहते हैं। जैसे मान लीजिए दोस्तों 40 डिग्री तापमान पर एक घन मीटर वायु या हवा में दोस्तों 30 केजी जल वाष्प मौजूद है। ये ही वायु को निरपेक्षता या फिर निरपेक्ष अर्द्रता है। यानी दोस्तों ये जो है वायु की निरपेक्ष अर्द्रता है। उसके बाद में दोस्तों इसे ग्राम प्रति घन मीटर में व्यक्त किया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे गर्मी के मौसम में, यानी दोस्तों गर्मी के मौसम में और सर्दी का जो मौसम होता है उसमें अर्द्रता और इन सबसे संबंधित इन सब से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं जो कि दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप देख पा रहे हैं कि जल वाष्प और जल वाष्प में तापमान का क्या महत्व होता है उस सब के बारे में दोस्तों यहाँ पर विस्तार से बताया गया है। उसके बाद में दोस्तों हम देखेंगे यहाँ पर सापेक्ष आर्द्रता के बारे में। किसी तापमान पर वायु में मौजूद जल वाष्प तथा वायु में जल वाष्प धारण करने की क्षमता के अनुपात को सापेक्ष आर्द्रता कहते हैं और इससे दोस्तों प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है या फिर इसको हम किसमें व्यक्त करते हैं, प्रतिशत में। सापेक्ष आर्द्रता, अब दोस्तों सापेक्ष आर्द्रता में क्या होता है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। किसी तापमान पर वायु में मौजूद जल वाष्प की मात्रा उसी ताप पर उसी वायु के जल वाष्प ग्रहण या फिर दोस्तों इसको सोखने की जो क्षमता है वो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सौ गुना ज़्यादा होती है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे विशिष्ट आर्द्रता के बारे में। विशिष्ट अर्द्रता के बारे में दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं, इसे आर्द्रता मिश्रण अनुपात भी कहते हैं। यानी दोस्तों अगर क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाए कि आर्द्रता मिश्रण किसे कहते हैं तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर होना चाहिए विशिष्ट अर्द्रता। और सापेक्ष अर्द्रता के बारे में पूछा जाए तो दोस्तों इसके बारे में भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि विशिष्ट आर्द्रता कुल वायु की मात्रा जलवाष्प सहित तथा उसमें मौजूद जलवाष्प की मात्रा का अनुपात होता है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम जानकारी लेते हैं संघनन के बारे में। यानी दोस्तों संघनन से संबंधित भी जो क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होता है या फिर दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से अगर संघनन के बारे में क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम संघनन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देख पा रहे हैं कि जल की गैसीय अवस्था के तरल या फिर ठोस अवस्था में बदलने की जो प्रक्रिया होती है उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, संघनन कहते हैं। यानी दोस्तों जो गैस के रूप में जल होता है उसको तरल या ठोस अवस्था में जो बदलने की प्रक्रिया होती है उसको हम क्या कहते हैं, संघनन कहते हैं। या फिर आर्द्र वायु को ठंडा होने से जो होता है प्रक्रिया उसको भी हम क्या कह देते हैं, संघनन कह देते हैं। वायु के जिस तापमान पर पानी अपनी गैसीय अवस्था से तरल या फिर दोस्तों ठोस अवस्था में बदलता है, बदल जाता है, इस प्रकार से दोस्तों आपने देखा इस तापमान को ओसांक कहते हैं। यानी दोस्तों ये जो प्रक्रिया होती है इसको हम क्या कहते हैं, ओसांक कहते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर ओसांक पर वायु सुसुप्त हो जाती है या फिर सुसुप्त हो जाती है। इसकी सापेक्ष आर्द्रता है वो दोस्तों सौ प्रतिशत होती है। संघनन के रूप में अगर दोस्तों देखा जाए, यानी संघनन के रूप में देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे कि संघनन की जो प्रक्रिया से क्या होता है दोस्तों, ओस, पाला, कोहरा, बादल, वर्षा होती है। यानी दोस्तों ये जितनी भी प्रक्रियाएं होती है वो संघनन का ही रूप माना जाता है। क्योंकि दोस्तों संघनन से संबंधित जो क्वेश्चन किस टाइप से बनते हैं या फिर दोस्तों संघनन के क्या क्या रूप है उनके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं। क्योंकि दोस्तों संघनन के जो रूप है उन रूपों से संबंधित क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो आइए दोस्तों अब इनके रूपों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं, जो कि दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इसलिए दोस्तों सबसे पहले हम देख पा रहे हैं यहाँ पर ओस के बारे में। तो ओस किस प्रकार की होती है दोस्तों, आपने तो खेती बाड़ी में अगर काम किया तो आपको इस ओस के बारे में अवश्य ही जानकारी होनी चाहिए दोस्तों। पृथ्वी दिन में गर्म तथा रात में ठंडी हो जाती है। कभी कभी पृथ्वी के वायुमंडल की निचली जो परत है वो दोस्तों इतनी ठंडी हो जाती है कि उसको छूने से दोस्तों, छूने वाली जो वायु है वो ओसांक से नीचे गिर जाती है। और दोस्तों उसके बाद में आप देखेंगे कि पानी की छोटी छोटी बूंदों के रूप में पृथ्वी तल पर दोस्तों इस प्रकार हम देख रहे हैं कि और पानी की छोटी छोटी बूंदों के रूप में पृथ्वी तल पर गिर जाती है। इसे क्या कहते हैं दोस्तों, हम ओस कहते हैं। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर इन बूंदों के रूप में देख पा रहे हैं। अब दोस्तों आपने देखा होगा बरसात के समय में भी दोस्तों आपने चौमासे में अगर देखा है, वॉच किया है, तो जो छोटे छोटे पौधे होते हैं, घास के होंगे या फिर किसी भी फसल के होंगे, तो उसमें दोस्तों पत्तों के ऊपर जो ये नन्ही नन्ही इस तरह की प्यारी सी जो बूंदें दिखाई दे रही है, इसी को हम क्या कहते हैं, ओस कहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो ओस की बूंदें हैं इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम ले रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जिसे हम ये जो ओस की बूंदें कहते हैं, ये दोस्तों आपके पेड़ पौधों की पत्तियों के ऊपर सुबह सुबह अगर आप देखेंगे तो ये ओस इस प्रकार से आपको दिखाई देगी। और पत्तियों के ऊपर दोस्तों ये जो प्यारी सी बूंदें दिख रही है आपको, ये काफ़ी अच्छी लगती है दोस्तों देखने में, और पेड़ पौधों के लिए भी ये काफ़ी फायदेमंद होती है। उसके बाद में दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण जानकारी कि ओस किस प्रकार से गिरती है। तो यहाँ पर दोस्तों ओस के बारे में आपने यहाँ पर इस छायाचित्र में देखा, धुंध किस प्रकार से फैलती है उसके बारे में भी यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। अब देखते हैं दोस्तों पाला या तुषार के बारे में। अब दोस्तों ये जो पाला है किस प्रकार से सर्दियों में आपने देखा होगा पाले से काफ़ी जो पौधे होते हैं दोस्तों वो नष्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों साधारण भाषा में कहें तो जमी हुई ओस को ही पाला कहते हैं। यानी दोस्तों जो ओस की बूंदें हैं वो अगर जम जाती है बर्फ के रूप में तो इसको हम क्या कहते हैं, पाला कहते हैं। यानी दोस्तों जब ओसांक, हिमांक या फिर दोस्तों जो जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे गिर जाता है तो ओस है वो उसी जगह पाला कहलाता है या फिर पाला पड़ जाता है उस जगह पे। अब दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे कोहरे के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। वायुमंडल की निचली परत में जो धूल के कण, धुएं के कण मौजूद होते हैं, इसके साथ ही दोस्तों जब संग संघनित सूक्ष्म जल के पिंड के साथ में मिलते हैं तो कोहरे का निर्माण होता है। या फिर दोस्तों कहें कि औसत से नीचे वायु का तापमान गिरने पर कोहरा का निर्माण हो जाता है। और उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कोहरे में दोस्तों 800 से 900 मीटर से ज़्यादा दूरी तक नहीं देखा जा सकता है। यानी दोस्तों एक ये सदृश्यता एक किलोमीटर से कम होती है, दृश्यता एक किलोमीटर से कम होती है। यानी दोस्तों अगर सही तरीके से देखा जाए तो ये जो एक किलोमीटर से ज़्यादा कोहरे के टाइम पे देख नहीं पाते हैं। ये दोस्तों एक महत्वपूर्ण जानकारी जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है और इससे संबंधित क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं धुंध किस प्रकार से फैलती है। और धुंध के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप ओलों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे दोस्तों, क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन है वो कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और ओलावृष्टि से दोस्तों आपने देखा होगा कि हमारे जो खेती बाड़ी होती है दोस्तों उसमें काफ़ी नुकसान हो जाता है कभी-कभी ओलों से, तो इसलिए दोस्तों इसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं धुंध के बारे में। धुंध के समय देखने की क्षमता एक किलोमीटर से अधिक, लेकिन दोस्तों दो किलोमीटर से कम होती है। जबकि दोस्तों जो कोहरा होता है उसमें क्या होता है, आपके 800 मीटर से अधिक की वस्तु देखना मुश्किल हो जाता है। और कुहासा या फिर दोस्तों धुंध है वो सूर्य उदय तथा सूर्य अस्त के समय नदियों और झीलों और तालाबों, सागरों और तटीय भागों पर बनता है। और उसके बाद में दोस्तों आप देख रहे हैं जब कोहरा या धुंध मिलते हैं तो इससे क्या होता है, धूम्र कोहरा का निर्माण हो जाता है। अब दोस्तों ओलों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं, जो कि दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं और यहाँ पर भी देख रहे हैं ओलावृष्टि। तो जब जल की बूंदें जम जाती है और इसके कणों का आकार बढ़ता है, इससे क्या होगा दोस्तों, जब इसका आकार और बड़ा हो जाता है तो ये गिरना शुरू कर देता है। ये हमेशा दोस्तों कपासी मेघों से ही गिरते हैं। तो ये दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी थी ओलों के बारे में, जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे बादल तथा मेघ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, क्योंकि दोस्तों मेघ अगर नहीं होंगे, बादल अगर नहीं होंगे तो वर्षा कैसे होगी, वर्षा नहीं होगी तो दोस्तों आने वाले समय में क्या कंडीशन हो सकती है वो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आप भी एक जागरूक देश के जागरूक नागरिक हो। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, जो कि है आपके मेघ, यानी दोस्तों जो बादल बनते हैं उन बादलों से संबंधित ये महत्वपूर्ण जानकारी है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इन बादलों को, और इन्हीं बादलों का निर्माण कैसे होता है, कैसे दोस्तों फिर बारिश होती है, बारिश से दोस्तों ये नदियों में पानी बढ़ता है और फिर ये पानी सागर में चला जाता है। सागर के अंदर दोस्तों फिर से क्या होता है, पानी है वो भाप बन के ऊपर उठता है और ये प्रक्रियाएं दोस्तों इस प्रकार से चलती रहती है। पानी भाप बन के ऊपर उठता है, बादल बनते हैं, बारिश होती है, बारिश होने के बाद फिर पानी नदियों के द्वारा सागर में पहुंच जाता है। तो ये दोस्तों एक बादल किस प्रकार बनते हैं, क्या है इनका प्रोसेस, वो देखा। और अब दोस्तों यहाँ पर कुछ किताबी भाषा में देख लेते हैं कि बादलों का निर्माण हवा में मौजूद जमीनी धूल के कण जो होते हैं दोस्तों, यानी धूल के कणों के केंद्रिकों के चारों ओर जल वाष्प के संघनित संघनित होता है, उससे दोस्तों क्या होता है, बादल बन जाते हैं। ज़्यादातर देखा गया है कि बादल जल को अत्यधिक छोटे छोटे बूंदों को मिलाकर बनता है, यानी दोस्तों बादल गर्म तथा आर्द्र हवाओं के ऊपर उठने से होता है। जबकि दोस्तों अगर इनको देखा जाए वैसे, क्योंकि जब हवा गर्म होती है और गर्म होकर हवा ऊपर उठती है तो जब दोस्तों ये ओसांग तक पहुंच जाती है और इससे क्या होगा दोस्तों, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कुछ जल वाष्प संघनित होकर बादल का रूप ले लेती है और उसके बाद में दोस्तों ये बर्फ के कणों से बने हो सकते हैं, यानी दोस्तों बर्फ के कणों से बने हुए भी हो सकते हैं, लेकिन शर्त ये होगी कि तापमान हिमांक से नीचे होना चाहिए। तो उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं, जो कि बादलों का जो वर्गीकरण है इसके बारे में हमने जानकारी ली थी दोस्तों कि बादलों का वर्गीकरण किस प्रकार से होता है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने बादलों को तीन भागों में बांटा है या फिर तीन भागों में बादलों को बांटा गया है। अब दोस्तों तीन कौन कौन से भाग है? सबसे पहले दोस्तों जो निचला भाग है वो है आपका निम्न मेघ दो किलोमीटर से नीचे, यानी दोस्तों जो निम्न मेघ होते हैं वो दो किलोमीटर से नीचे होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये दोस्तों आपके निम्न मेघ कहलाते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपके मध्य जो मेघ है वो दो से सात किलोमीटर की ऊंचाई पे या हाइट पे पाए जाते हैं, तो इनको हम क्या कह देते हैं, मध्य मेघ। उसके बाद में दोस्तों निम्न मेघ, जो कि दोस्तों हमने देख लिया, मध्य मेघ के बारे में जानकारी ले ली। अब दोस्तों सबसे पहले जो ऊपर है वो देख लेते हैं दोस्तों, ये है आपके उच्च मेघ। ये दोस्तों उच्च मेघ जो होते हैं वो सात से लेकर चौदह किलोमीटर तक ऊंचाई पे होते हैं या फिर दोस्तों हाइट पर होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। दोस्तों जब बादल बन गए तो वर्षा तो होगी, आपको पता है दोस्तों, और वर्षा जब होगी तो किसानों के फसल है वो अच्छी होगी, और फसल जब अच्छी होगी तो दोस्तों हमें जो बाजार में जो भी हम सामान परचेज कर देते हैं या फिर जो सामान हम लाते हैं दोस्तों, जो दैनिक जीवन चलाने के लिए जो भी परचून का सामान है वो अगर बारिश अच्छी हुई, किसानों की फसल अच्छी हुई तो दोस्तों काफ़ी अच्छी रेट में वो मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे वर्षा के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी कि वर्षा किस प्रकार से होती है और वर्षा का हमारे जीवन में क्या रोल रहता है। तो यहाँ पर दोस्तों वर्षा जलवाष्प के बाद में बादल बनने की प्रक्रिया, उसके बाद में संघनन की प्रक्रिया और इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं। जब हवा गर्म होकर ऊपर उठती है तो इसके साथ क्या होगा दोस्तों, जल भी वाष्प बनकर वायुमंडल में पहुंच जाता है। अब दोस्तों वायुमंडल में पहुंचने के बाद में जब ये ऊंचाई पर पहुंच जाता है तब क्या होगा दोस्तों, जल वाष्प का संघनन हो जाता है। जैसे ही दोस्तों जल वाष्प का संघनन होगा उसके बाद में आप देखेंगे इसके तुरंत बाद ये बादल का रूप ले लेते हैं और फिर वर्षा बूंदों का निर्माण होता है। यानी दोस्तों जो वर्षा रूपी बूंदें होती है इनका निर्माण बाद में होता है। जब बूंदों का आकार एक से तीन एम एम हो जाता है तो दोस्तों ये पृथ्वी के धरातल पर गिरने लगती है, जिसे हम क्या कहते हैं, बरसात कहते हैं। अब दोस्तों ये था बरसात से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं वर्षा के प्रकार, यानी दोस्तों वर्षा कितने प्रकार की होती है और किस प्रकार दोस्तों वर्षा होती है और वर्षा का क्या रूटीन होता है, वर्षा से हमारे जीवन पर क्या क्या प्रभाव पड़ता है वो देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों जो वर्षा का प्रकार है उसके बारे में कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं, जो कि दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। अब दोस्तों एग्जाम में अगर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं गर्म हवा, औसांक के बारे में, संघनन के बारे में, जलवाष्प, सूर्य की जो किरणें आती है वो, और ये दोस्तों अपने नदी, तालाब, झील, ये सब दोस्तों ज्योग्राफी का एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे हवाओं के ऊपर उठकर ठंडा होने के आधार पर तीन प्रकार के वर्षा होती है। अब दोस्तों तीन प्रकार की वर्षा कौन-कौन सी होती है?
सबसे पहले दोस्तों हम देखेंगे संवहनीय वर्षा। संवहनीय वर्षा जो कैसे होती है दोस्तों, संवहनीय वर्षा इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। जब पृथ्वी पर धरातल गर्म हो जाता है तो इसके संपर्क में आने वाली हवा भी गर्म हो जाती है। हवा गर्म होती है और हल्की होती है तो दोस्तों ये आपको पता है, हल्की होने के साथ ही दोस्तों ये फैलने लग जाती है। जब दोस्तों हवा गर्म होगी तो ये फैलने लग जाएगी और फैलने के बाद में क्या होगा दोस्तों, ये हल्की होकर ऊपर उठती है। जब ये ऊपर पहुंच जाती है तब दोस्तों ये वापस क्या होगा, इसमें ठंडापन आएगा या फिर ये वापस ठंडी हो जाएगी। और जब ये ठंडी हो जाती है तब क्या होगा दोस्तों, तो इसमें मौजूद जल वाष्प का संघनन होना लगता है या फिर संघनन होने लगता है। उसके बाद में दोस्तों संघनन होने के कारण कपासी मेघों का निर्माण होता है, जिससे ये घनघोर बारिश करते हैं। इन्हें ही संवहनीय वर्षा कहते हैं। भूमध्य रेखा पर यह वर्षा हर रोज दोपहर के बाद में देखने को मिलती है, लेकिन ये दोस्तों ज़्यादा देरी तक नहीं होती है, शाम के बाद में बंद हो जाती है। यानी दोस्तों जैसे ही दोपहर के दो बजेंगे इस प्रकार दोस्तों मूसलाधार बारिश होके तुरंत मौसम साफ हो जाता है और बरसात रुकने के बाद में ऐसा लगता ही नहीं है कि यहाँ पर बरसात भी हुई होगी अभी। अब दोस्तों यहाँ पर इससे संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे पर्वतीय जो वर्षा होती है उसके बारे में कि हवा किस प्रकार प्रभावित होती है, पवन विमुख ढाल क्या होती है, पवन विमुख ढाल से क्या क्या लाभ है, क्या फायदा है, कैसे बारिश होती है। आर्द्र हवा के बारे में देखेंगे, गर्म और शुष्क जो हवा है उसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी लेने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देख रहे हैं कि जब जल वाष्प में लदी हुई हवा गर्म होकर किसी पर्वत या पहाड़ या फिर दोस्तों पठार की ढलान के साथ ऊपर चढ़ती है, यानी दोस्तों जो ये ढलान है इस ढलान के साथ में जब वो ऊपर उठती है तो ऊपर उठने के बाद में दोस्तों आप देखेंगे ऊपर उठने के बाद में क्या होगा, हवा ठंडी हो जाती है। ठंडी होने के बाद में दोस्तों ये सुषुप्त हो जाती है। जब ये और ऊपर चढ़ती है तो दोस्तों जल वाष्प का संघनन होने लगता है। संघनन होने के बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे कि इससे वर्षा होती है, इसे ही पर्वतीय वर्षा कहते हैं, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि ये वर्षा उन क्षेत्रों में बहुत अधिक होती है जहाँ पर पर्वत श्रेणी समुद्र तट के पास या फिर समानांतर होता है, वहाँ पे ज़्यादा होती है। इससे दोस्तों ऊंचाई के साथ साथ वर्षा की मात्रा भी बढ़ती जाती है।
अब दोस्तों ये वर्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे जो पवन विमुख ढाल है इसके बारे में जानकारी लेंगे दोस्तों। और उसके बाद में दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर गर्म और शुष्क जो प्रदेश है इसके बारे में और पवनाभिमुख जो ढाल है उसके बारे में भी हम यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। इस प्रक्रिया में पर्वत का जो ढाल हवा के सामने होता है वहां पर दोस्तों खूब वर्षा होती है। इसे क्या कहते हैं दोस्तों, पवनाभिमुख ढाल कहते हैं। अब दोस्तों ये होती है आपकी पवनाभिमुख ढाल। जैसे जैसे पहाड़ी पे पर्वत है वो चढ़ेगा तो ये अवश्य ही बारिश कर देगा। अब दोस्तों ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी पवनाभिमुख ढाल के बारे में। लेकिन दोस्तों जैसे ही हवा पर्वत की दूसरी तरफ ढलान की तरफ आती है, यानी इस टाइप में जब आती है तो दोस्तों क्या होगा, वह गर्म और शुष्क होने लगती है। यहाँ पर दोस्तों वर्षा है वो कम होती है। इसके कारण दोस्तों यहाँ पर आपने देखा होगा जिसे पश्चिम घाट पर्वत पर मौजूद महाबलेश्वर में 600 सीएम तक वर्षा होती है, यानी सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। वहीं दोस्तों उससे थोड़ी दूर अगर पुणे में देखा जाए तो 70 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। इससे पुष्टि होता है कि पुणे वृष्टि छाया वाला क्षेत्र है। यानी दोस्तों अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि वृष्टि छाया क्षेत्र कैसा होता है तो वो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि वर्षा है दोस्तों उससे 60 किलोमीटर दूर है वो कितनी ज़बरदस्त वर्षा होती है, 600 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर होती है सिर्फ मात्र 70 सेंटीमीटर वर्षा। अब दोस्तों इससे संबंधित आपके एग्जाम में कोई भी पूछा जाए क्वेश्चन तो गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर गर्म हवा के बारे में देख लेते हैं, ठंडी हवा के बारे में दोस्तों, और उसके बाद में वर्षा किस प्रकार होती है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे चक्रवाती या फिर दोस्तों वाताग्रही वर्षा। अब दोस्तों चक्रवात से किस प्रकार वर्षा होती है, वाताग्रह से किस प्रकार वर्षा होती है उसके बारे में देख लेते हैं। चक्रवातों के कारण होने वाली वर्षा को चक्रवाती वर्षा कहते हैं। या फिर दोस्तों दो विपरीत हवाएं जब गर्म और ठंडी हवाएं जब आपस में टकराती है तो दोस्तों वाताग्रह का निर्माण होता है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इसके सहारे वायु गर्म वायु ऊपर उठती है और मध्यम या फिर दोस्तों उच्च अक्षांशों पर जाकर ये बरसात कर देती है। इसलिए दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण इसको माना जाता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे साधारण भाषा में इसको समझ लेते हैं, जो कि दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं ठंडी हवा आंख में, और उसके बाद में दोस्तों ये जो ठंडी हवा है, वर्षा है, गर्म वायु है, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले साधारण भाषा में अगर समझने की बात आए तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में गर्म तथा आर्द्र वायु राशि हल्की होने के कारण ठंडी तथा शुष्क वायु राशि के ऊपर चढ़ जाती है। इसके कारण गर्म हवा है जो दोस्तों क्या होगी, गर्म हवा में मौजूद जल वाष्प संघनन हो जाता है और वर्षा होने लगती है या फिर वर्षा हो जाती है। इस तरह से दोस्तों वर्षा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के क्षेत्रों में होती है, जैसे कि सर्दियों में उत्तर पश्चिम भारत में वर्षा चक्रवातों के द्वारा ही होती है। वैसे तो दोस्तों उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में वाताग्रों की कमी होती है, लेकिन दोस्तों उष्ण कटिबंधीय चक्रवात में वायु चारों ओर केंद्र की ओर से दोस्तों जाती है, जिससे चक्रवात जिस क्षेत्र से गुजरता है उस क्षेत्र में मूसलाधार बरसात कर देता है। तो ये थी दोस्तों वर्षा से संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी, और मैं आशा करता हूं दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को अवश्य ही शेयर कीजिए दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को अवश्य ही प्रेस कीजिए, ताकि दोस्तों आने वाले समय में इस वीडियो पे जो भी एजुकेशन से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।